नमस्ते साथियों, आप सभी का स्वागत करता हूँ योग दर्शन की व्याख्यान माला के कार्यक्रम में। जैसा कि आपको पता है कि हम विभूति पाद को शुरू कर चुके हैं, उसके आठवें सूत्र की चर्चा हम इस व्याख्यान के माध्यम से करेंगे, जिसमें जो असंप्रज्ञात जो समाधि है अर्थात निर्बीज जो समाधि है, उसकी धारणा ध्यान समाधि को उसके किस अंग के रूप में स्वीकार किया गया है, अंतरंग या बाह्य अंग, उसके विषय में हम चर्चा इस सूत्र के माध्यम से करेंगे। तो चलिए पहले सूत्र जानते हैं, उसके बाद आपको जैसे जैसा कि सूत्र है उसी से आपको क्लियर हो जाएगा कि ये उसके बाह्य अंग माने गए हैं, लेकिन फिर भी एक बार इसको सूत्र के साथ जानने का प्रयास करते हैं। परीक्षा की दृष्टि से भी काफ़ी उपयोगी ये सूत्र है आपके लिए, तो ध्यान से इसको सुनिएगा, नोट डाउन करिएगा। तदपि बहिरंगम निर्बीजस्य, तदपि अर्थात उसके बाद, उसके बावजूद भी जो धारणा ध्यान समाधि है वो बहिरंगम यानी कि बाह्य अंग के रूप में है, किसके? निर्बीजस्य यानी कि निर्बीज समाधि के। निर्बीज समाधि किसको कहा है? असंप्रज्ञात समाधि। सबीज समाधि इक्वल टू सबीज समाधि इक्वल टू संप्रज्ञात समाधि, निर्बीज समाधि इक्वल टू असंप्रज्ञात समाधि। ये आप निर्बीज समाधि का कहीं वर्णन है तो वो मानिए कि आप असंप्रज्ञात समाधि की बात हो रही है। जहाँ पे असंप्रज्ञात समाधि की बात हो रही है, मानिए कि आप सबीज समाधि की बात हो रही है। तो यहाँ पे कहा कि तद तदपि उसके बावजूद, उसके बावजूद यानी कि संप्रज्ञात समाधि के ये आंतरिक अंग हैं, अंतरंग अंग हैं, उसके बावजूद ये बहिरंगम यानी कि निर्बीज निर्बीज समाधि के तो बाह्य अंग ही कहे गए हैं। अर्थात धारणा ध्यान समाधि को असंप्र धारणा ध्यान समाधि को असंप्रज्ञात समाधि के बाह्य अंगों में, बाह्य साधनों में उसको माना गया है, काउंट किया गया है। तो पहले क्वेश्चन बनता है कि धारणा ध्यान समाधि किसके आंतरिक अंतरंग अंग है? सभी समाधि अर्थात संप्रज्ञात समाधि के। और यह धारणा ध्यान समाधि किसके बाह्य अंग कहे गए हैं? वो आप कहेंगे निर्बीज समाधि के बाह्य अंग कहे गए हैं। तो धारणा ध्यान समाधि, या कहें पूछें कि निर्बीज समाधि या संप्रज्ञात समाधि के बाह्य अंग कितने हैं? तीन है। धारणा ध्यान समाधि को उसके बाह्य अंग के रूप में मान्यता मिली है, जबकि संप्रज्ञात के यही आंतरिक अंग माने गए हैं। तो इस सूत्र में इतना ही कहा गया है कि तदपि बहिरंगम निर्बीजस्य, निर्बीज समाधि के बाह्य अंग कहे गए हैं धारणा ध्यान समाधि। तो इस सूत्र में इतना ही। ये परीक्षा की दृष्टि से दोनों सूत्र बहुत इंपॉर्टेंट हैं, संयम वाला भी बहुत इंपॉर्टेंट सूत्र है और धारणा ध्यान समाधि, सारे सूत्र इंपॉर्टेंट है परीक्षा की दृष्टि से। और परीक्षा की दृष्टि से विशेषकर विभूति पाद को काफ़ी सीरियसली लिया जाता है हमेशा परीक्षा में, क्योंकि बहुत सारे संयम की बात, बहुत सारे सिद्धियों की बात इसमें आती है। तो इसको थोड़ा सा ध्यान से करेंगे। छोटे सूत्र हैं और बहुत इंपॉर्टेंट हैं और बहुत सारे नोट्स जो आपके बनेंगे वो विभूति पाद से आपके तैयार होंगे। वैसे तो सारा योग दर्शन इंपॉर्टेंट है और सारे उसमें से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं, लेकिन इसमें काफ़ी क्वेश्चन बनते हैं, हर सूत्र के साथ अलग अलग तरह के क्वेश्चन बनते हैं। तो आप इसको थोड़ा सा ध्यान से पढ़ेंगे, नोट डाउन करेंगे तो आप इसको आसानी से याद कर पाएंगे। इसी आशा और विश्वास के साथ जल्द ही मैं नौवें सूत्र के साथ, विभूतिपाद के नौवें सूत्र के साथ आपसे मुलाकात करता हूँ। तब तक के लिए आप सबका धन्यवाद। नमस्ते।